Ring Topology तो Ring Topology की अंदर जो है हमारे पास कुछ representation की बात करें Ring Topology की तो you can see is on the screen तो जब मी हम Ring Topology की बात करते हैं तो हमारे mind में एक या पिक्चर आती है जो आप यहाँ पर screen पर देख पा रहे हैं हमें यहाँ पर देखने को इसको ऐसा लगता है कि हर device के पास में जो है दो-दो NIC card है यानि कि network interface card है जिसके जरीए आपस में cable show को connectivity करी गई है लेकिन physical connectivity कुछ ऐसी नहीं होती फिजिकल connectivity आपकी कुछ इस तरह की होती है बीच में एक आपका device लगता है जिसको हम MAU device बोलते हैं यह आपका media access unit तो इस device के अंदर जो है आपके जितने भी ports होते हैं उसको आपस में ring formation के अंदर connect किया जाता है और बाकी अगर हम बात करें end devices को connect करने के लिए तो यह इसके single single point के उपर में connection किया जाता है यहां पे इसके जो हम advantage की बात करें तो advantage यहां पे यह कि बहुत आसानी से यह आपका native जो है वो formation किया जा सकता है य जो ही आपका जो है यहां पे data को transmit कर सकता बाकी जितने भी डिवाइस हैं वो आपके तब तक silently सिर्फ receive करने के लिए बैठे रहेंगे तो इसलिए यह आपकी ring topology जो है थोड़ा सा slow data को travel करती है तो इसलिए इसको जादा तर हम लोग इस्तेमाल नहीं करते हैं